आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कैसे Mipay एप्लीकेशन से Money transfer कर सकते हैं, साथ में अपना Credit score check कर सकते हैं, यानी आप एक ही एप्लीकेशन से पूरे फैसिलिटी यूज कर सकते हैं। साथ में अपना बिल पेमेंट का ऑप्शन हो, चाहे recharge का ऑप्शन हो, चाहे Money transfer का ऑप्शन हो, यानी हर कुछ आप एक ही एप्लीकेशन से यूज कर सकते हैं। Money transfer जो आप करेंगे फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा, आपसे एक भी रुपया वसूला नहीं जाएगा। जिसमें मैं एम आई का अगर बारे में बात करूँ तो एम आई का ढेर सारा एप्लीकेशन प्ले स्टोर पर इंक्लूड है, तो आप सब उधर से डाउनलोड कर सकते हैं। नहीं तो अगर आपके पास एम आई का फ़ोन रहेगा तो एम आई फ़ोन में ऑलरेडी अपलोड रहता है Mipay एप्लीकेशन। तो चलो हम दिखाते हैं कि किस तरीके से हम अपना एम आई एप्लीकेशन को चालू करते हैं, साथ में किस तरीके से हम इसमें रजिस्ट्रेशन करते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको एम आई एप्लीकेशन में आना है। उसके बाद गाइस आपको सबसे पहले एम आई एप्लीकेशन में आपको लॉगिन आईडी करना पड़ेगा, जिसमें आपको इसका जो पावर बाय है Mipay, यानी खुद इसका एम आई पावर बाय है, जिसमें आप आसान तरीके से अपना जो लेटेस्ट यानी आपको जो Credit Card score आप चेक करें, Credit Card का स्कोर जो चेक करें फ्री में होगा, आपसे बारह सौ रुपये का बचत होगा, जो कि फ्री में आपका Credit score भी इधर से चेकिंग हो जाता है, जिसमें ऑलरेडी आप सबको एक वीडियो बना कर दे दिया था, तो उस वीडियो आप सब देख लीजिएगा। उसके बाद इसमें आपको ढेर सारा ऑप्शन भी, जैसे क्रेडिट रिपोर्ट का मैं बात कर दिया, ट्रेन टिकट का बात कर दिया, एम पी एल का ऑप्शन दिया गया, इंश्योरेंस का ऑप्शन दिया गया है और गेमिंग का भी ऑप्शन इधर इंक्लूड किया गया है। तो आप सब ढेर सारा ऑप्शन इधर से इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी ये सब करने से पहले आप अपने स्कैन का भी ऑप्शन कर सकते हैं, बैलेंस रिपोर्ट और साथ में ट्रांजैक्शन का भी आप इधर से, यानी रिक्वेस्ट मनी का भी है, साथ में ट्रांसफर मनी का भी। उससे पहले आपको इसमें लॉगिन आईडी करना पड़ेगा। तो फाइनली आप प्रोफाइल पे क्लिक कीजिए। चलो फाइनली मैं प्रोफाइल पे क्लिक करता हूँ। प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद पूरा जो हिस्ट्री है आप किस तरीके से इसमें लॉगिन कर पाएंगे, पूरे हिस्ट्री आपको इधर से ही करना पड़ेगा। जिसमें आप जैसे प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे तो पहला आपका bank account, transaction, my Q R code, my U P I D, उसके बाद आपको ब्लॉक यूजर आईडी, आपको जो भी इधर से करना है टर्म एंड कंडीशन उसका पूरे वर्जन। उसके बाद नीचे में आपको मिलेगा लॉगिन का, यानी आपके लॉगिन तब कर सकते हैं जब आपके पास एम आई का फ़ोन रहेगा, तो उसमें एक आपका एम आई I D बनता है, वो एम आई I D से इसको आप लॉगिन आईडी कर सकते हैं। चलो फाइनली मैं लॉगिन पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद देखेंगे इधर का मेरा जो है एम आई I D का मेरा लॉगिन आईडी इधर शो हो रहा है। उसके बाद अगर चाहते हैं अदर लॉगिन आईडी करूँ तो नीचे में एक ऑप्शन दिया गया है, आप अदर अकाउंट से भी इसको लॉगिन आईडी कर सकते हैं। चलो फाइनली इसको मेरा जो पर्सनल एम आई का अकाउंट है उसी से मैं इसको लॉगिन करता हूँ। उसके बाद आप देखेंगे फाइनली तरीके से मेरा जो एप्लीकेशन में इन हो चुका हूँ, मेरा जो इसमें पूरे तरीके से मेरा इन हो चुका हूँ। अभी मैं हमको इसमें bank account सिर्फ हमको ऐड करना पड़ेगा, इसके लिए आपको bank account पर आप क्लिक कर दीजिए। चलो फाइनली मैं bank account पर क्लिक करता हूँ। उसके बाद सबसे पहले मैं इसको ऑलरेडी एक bank account ऐड करके रखा हूँ, तो ऑलरेडी चलो मैं आपके सामने एक bank account नया ऐड करके दिखलाता हूँ। तो पहले आप ऐड bank account पर क्लिक कीजिए। जैसे आप ऐड bank account पर क्लिक करेंगे तो आपको सिम एक बार वेरिफिकेशन करना पड़ेगा। चलो फाइनली हम ऊपर वाला सिम वेरिफिकेशन करते हैं, जिसमें आपसे डेढ़ रुपया वसूल आ जाएगा, यानी आपके सिम में जो एस एम एस चार्ज होता है उसको आपको देना पड़ेगा। तो चलो फाइनली हम ये एस एम एस चार्ज इसको दे देते हैं। उसके बाद उसको मेरा मोबाइल नंबर वेरिफिकेशन होगा। उसके बाद मेरे मोबाइल से जितना भी bank account इंक्लूड है, यानी अब चल रहा है, वो सब bank account आप चाहे तो इसमें आप ऐड कर सकते हो। उसके बाद मेरा फाइनली तरह से मेरा सिम वेरिफिकेशन हो चुका है।
तो अभी गाइज हमको क्या करना पड़ेगा, पहले bank account आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। जो भी bank account आपको चाहिए वो bank account जरा सा आप सर्च कर लीजिए। चलो फाइनली मैं पेटीएम अभी बैंक सर्च किया हूँ। सर्च करने के बाद आपका पेटीएम पेमेंट बैंक आपके सामने आ जाएगा। तो गाइज आप फाइनली इस बैंक पे क्लिक कर दीजिए। जैसे आप इस बैंक पे क्लिक करेंगे आपसे यूपीआई आईडी आपको सेट करने के बोला जाएगा, यानी आप जो एम पिन आप क्रिएट करिए रहेंगे। जैसे कि मैं बता दूं, अगर आप अपना इससे पहले किसी भी एप्लीकेशन में या बैंक को आप यूज किए रहेंगे तो आप वही एम पिन आप डाल, डाल सकते हैं, उसमें कोई भी इशू नहीं है, यानी वही एम पिन आपका काम करेगा। उसी प्रकार आप रिमूव करना चाहते हैं bank account तो फाइनली आप बैंक पे क्लिक कीजिए। नीचे में एक ऑप्शन आपको मिलेगा रिमूव का, सेट डिफरेंट यानी चेंज पिन का, यानी जो भी चाहिए फॉरगेट पिन का भी आप इधर से इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी प्रोसेस सेम ही है रिमूव करने का भी। उसी प्रकार ट्रांजेक्शन अगर चेक करना चाहते हैं तो ट्रांजेक्शन भी आप इधर से चेक कर सकते हैं, यानी पूरे फैसिलिटी आपको इसी में मिल रहा है। तो जैसे प्रोफाइल पर आप देखेंगे पूरे तरीके से अभी भी आपका चालू हो चुका है। अभी आप Money transfer करेंगे तो फाइनली आप ट्रांसफर पर क्लिक कर दीजिए। जैसे आप ट्रांसफर पर क्लिक करेंगे आप इधर से अपना bank account से Money transfer कर सकते हैं ईजी तरीके से, जो भी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट होगा, आपसे एक भी रुपया नहीं वसूला जाएगा। इसके लिए इसका जो टर्म एंड कंडीशन है एमआई का, वो एमआई का टर्म एंड कंडीशन का आपको एग्री करना पड़ेगा। जैसे आप एग्री करेंगे उसके बाद आपको सबसे पहले एक ऑप्शन मिलेगा यूपीआई आईडी का, यानी आप यूपीआई से Money transfer कर सकते हैं, bank account से Money transfer कर सकते हैं। साथ में अगर जो भी व्यक्ति एमआई का एप्लीकेशन यूज करता है उसके मोबाइल नंबर से भी आप Money transfer इधर से कर सकते हैं। तो पहले हम चॉइस करते हैं bank account का। bank account में चॉइस करने के बाद आपको आईएफएससी कोड फिल करना पड़ेगा, बेनिफिशियरी का नाम डालना पड़ेगा, account number confirm, account number, उसके बाद जैसे आप कंफर्म करेंगे उसके बाद आप फाइनल तरीके से इधर Money transfer कर सकते हैं। उसी प्रकार आप यूपीआई से भी कर सकते हैं, अपना यूपीआई आईडी नंबर डालिए, यूपीआई आईडी जैसे मैं अभी फिल किया उसके बाद पहले आप नेक्स्ट पे क्लिक कीजिए। जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे जिसका भी नाम से ये यूपीआई आईडी चलता रहेगा उसका नाम ऊपर में शो हो जाएगा। उसके बाद अमाउंट डालिए। अमाउंट डालने के बाद आपको जैसे आप फ़ोन पे एप्लीकेशन में चॉइस करते हैं bank account, उसी प्रकार इस एप्लीकेशन में भी आप bank account को चॉइस कर सकते हैं। जैसे कि अभी मैं पेटीएम पेमेंट बैंक चॉइस किया हूँ तो आप नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिए। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आप कंफर्मेशन पे यानी कंफर्म आप क्लिक कीजिए। गाइस आप जैसे कंफर्म पे क्लिक करेंगे आपसे एम पिन मांगा जाएगा। आप इधर, इधर अपना आप एम पिन डाल दीजिए, जो भी आपका पेटीएम पेमेंट बैंक का एम पिन रहेगा या जो भी बैंक अकाउंट आप ऐड किए रहेंगे वो बैंक का आप इधर एम पिन डालिए। एम पिन डालते ही आपका पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगा। यानी सेम प्रोसेस है आपका bank account में जिस प्रकार Money transfer करेंगे और यूपीआई का सेम प्रोसेस है, एम पिन डालते ही आपका bank account से Money transfer हो जाएगा। उसी प्रकार अब हम फोन पे का भी आपको बता दिया, पर मोबाइल नंबर से भी आप सब आसानी तरीके से Money transfer कर सकते हैं Mipay एप्लीकेशन से। उसके बाद आपको जो भी इसका टर्म एंड कंडीशन है इसको एग्री कर लीजिए। एग्री करने के बाद मोबाइल recharge का ऑप्शन दिया गया, ट्रांजैक्शन का दिया गया, डी टू एच का, इलेक्ट्रिसिटी का, उसके बाद गोल्ड का, एम आई गोल्ड का, एम पी एल का, साथ में गेमिंग का, आपका हर कुछ फैसिलिटी गाइस आप अगर बुक करना चाहते हैं जैसे आप गैस भी बुक कर सकते हैं, यानी पूरे। उसके बाद स्कैन एंड पे का भी सुविधा दिया गया है, बैलेंस का इंक्वायरी अगर करना चाहते हैं बैलेंस इंक्वायरी भी कर सकते हैं। साथ में आपका रिवॉर्ड पॉइंट भी जितना आप Money transfer इधर से करेंगे, जैसे गूगल पे में आपको रिवॉर्ड पॉइंट मिलता है वो आप रिवॉर्ड पॉइंट पर जब क्लिक करेंगे और जितना आपका रिवॉर्ड पॉइंट आपको मिलेगा वो रिवॉर्ड पॉइंट आपको इधर दिखाई देगा। तो ये रिवॉर्ड पॉइंट को भी आप अपने bank account में Money transfer के थ्रू यूज कर सकते हैं। तो गाइज काफ़ी अच्छा ये एप्लीकेशन है Mipay application, तो आप सब जरूर यूज कीजिएगा एप्लीकेशन को और रिवार्ड पॉइंट जरूर प्राप्त कीजिएगा। उम्मीद करते हैं आप सबको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। जरूर वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। अगर आप सबको इस वीडियो के रिगार्डिंग कुछ इशू है Money transfer करने को लेके तो आप सब कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं।